दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि लड़कियों की योनि से वीर्य कब निकलता है और कैसे निकलता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको इन दोनों के सवाल के साथ कुछ और जानकारी भी देंगे। तो आप इस पूरी जानकारी को देखने के लिए हमारे वीडियो के अंत तक ज़रूर से ज़रूर बने रहें ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे से मिल पाए। तो आते हैं इस विषय पे। योनि का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि यह यौन अंगों को महिलाओं के गर्भाशय से जोड़ता है। जब संभोग के समय कोई महिला उत्तेजित होती है तो उनकी योनि से थोड़े से तरल पदार्थ का रिसाव होता है। इसके रिसाव होने के कारण महिलाओं की योनि थोड़ी सी लचीली हो जाती है और वो खुद ही लिंग के लंबाई और मोटाई के हिसाब से ढल जाती है। इस लचीलेपन की वजह से महिलाओं को यौन सुख मिल पाता है और थोड़ा कम दर्द महसूस होता है। महिलाओं की योनि में श्लेष्मा नाम का एक हार्मोन पाया जाता है, जिसकी वजह से जब लिंग योनि के भीतरी भाग में जाता है तो योनि से तरल पदार्थ का रिसाव होता है और लिंग को योनि के अंदर प्रवेश कराने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। मगर कुछ महिलाओं में इस हार्मोन की कमी होती है, जिसकी वजह से योनि गीली नहीं हो पाती है और लिंग को योनि के अंदर डालने में थोड़ी परेशानी होती है और इससे खून का भी रिसाव हो सकता है। ऐसे में कुछ विशेषज्ञ का मानना है कि लिंग पे थोड़ी पेट्रोलियम जेली या फिर तेल लगाकर लिंग को योनि में प्रवेश कराने से लिंग आसानी से योनि के अंदर प्रवेश हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी पार्टनर की योनि से उस तरह के तरल पदार्थ का रिसाव नहीं हो तो अगर आप अपने पार्टनर की योनि के अंदर अपने लिंग को प्रवेश कराएंगे तो योनि के रूखेपन के कारण तथा लिंग के रूखेपन के कारण ऐसा हो सकता है कि आपकी पार्टनर की योनि से खून का रिसाव हो। और इससे सबसे बड़ी समस्या यह होती है कि आपको संक्रमण रोग होने का खतरा होता है। इसीलिए अगर उस तरह की क्रिया न हो पा रही हो, किसी तरल पदार्थ का रिसाव न हो पा रहा हो, तो आप अपने लिंग पे कोई पेट्रोलियम जेली या फिर हल्का सा कोई तेल लगा लें, जिससे कि लिंग की चिकनाहट बढ़ जाए और लिंग को आसानी से योनि में प्रवेश करने में मदद हो। पीरियड्स के समय योनि से ही रक्तस्राव होता है और बच्चों का जन्म योनि के छेद के द्वारा ही किया जाता है। लड़कियों या महिलाओं को जब संभोग के समय चरमोत्कर्ष तक उत्तेजना महसूस होती है या फिर जब पुरुष महिलाओं की योनि में काफ़ी तेज़ी से उंगली करते हैं या फिर कह सकते हैं कि जब महिलाएं बहुत ही तेज़ी से हस्तमैथुन की क्रिया करती हैं, तब बहुत ही ज़्यादा उत्तेजना महसूस होने के कारण उनकी योनि से एक सफ़ेद तथा एक तरल पदार्थ का रिसाव होता है, जिसे कि महिलाओं का वीर्य बोला जाता है। यह देखने में पुरुष के वीर्य की ही तरह होता है और यह सफ़ेद रंग का होता है। यह महिलाओं की योनि से तभी निकलता है जब महिलाओं को संभोग में चरमोत्कर्ष का सुख प्राप्त होता है। अगर कोई भी महिला पेशाब करते समय थोड़ा पेशाब रोक के रखती हैं और फिर कुछ अंतराल पे पेशाब करती हैं और जब भी वो पेशाब करती हैं तो अगर वो इस क्रिया को अपनाती हैं तो इससे उनकी योनि काफ़ी ज़्यादा टाइट रहती है और संभोग के समय उन्हें काफ़ी ज़्यादा आनंद भी प्राप्त होता है।
तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी कि महिलाओं की योनि के बारे में, उन्हें कब किस तरह ज़्यादा उत्तेजना महसूस हो सकती है और उनकी योनि से वीर्य कब निकलता है और वो किस रंग का होता है। तो आशा करता हूँ कि आपको हमारी आज का यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से ज़रूर करें। मिलेंगे अगली बार एक अच्छे और एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।